अगर आप भी anganwadi bharti को लेकर इंतजार कर रहे हैं तो यह जानकारी आपके लिए है। देखिए, दस हजार पदों पर anganwadi bharti निकाली गई है, जिसकी योग्यता दसवीं पास और बारहवीं पास रखी गई है। जो भी अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं वह आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। जो भी योग्य अभ्यर्थी हैं और anganwadi bharti में नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो वह अंतिम तिथि से पहले आवेदन कर सकते हैं। हालांकि इसमें कुछ शर्तें भी रखी गई हैं, नियम भी बनाए गए हैं, जिसके बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। अगर आप anganwadi bharti में आवेदन करना चाहते हैं तो आपको यह वीडियो जरूर देखनी चाहिए। साथ ही अंतिम तिथि कब है उसके बारे में बताएंगे और भी आपको यहाँ पर जानकारी दी जाएगी। बस आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से दस हजार पदों पर anganwadi bharti शुरू कर दी गई है, जिसके अंतर्गत आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। जो भी योग्य अभ्यर्थी हैं वह समय रहते ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। देखिए, anganwadi bharti में आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी हेल्पर के पदों पर नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसकी योग्यता दसवीं पास और बारहवीं पास रखी गई है। जिन अभ्यर्थियों के पास दसवीं की और बारहवीं की योग्यता है वह anganwadi bharti में आवेदन कर सकते हैं और सरकारी नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। इसमें आपकी सैलरी कितनी रहने वाली है और इसमें आपकी उम्र क्या रहने वाली है उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा। देखिए, महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा राज्य में आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी हेल्पर के दस हज़ार पदों से अधिक रिक्तियां दोस्तों खाली हैं, जिनको सरकार भर रही है। अगर ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको जो भी इच्छुक अभ्यर्थी हैं वह e herms dot Gujarat dot G O dot in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जमा करने की अंतिम तारीख, यानी कि आवेदन करने की अंतिम तिथि जो रखी गई है वह तीस नवंबर रखी गई है। जो भी अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं उन्हें तीस नवंबर से पहले ही आवेदन करना होगा। राज्य में anganwadi bharti के लिए महिला अभ्यर्थी जिनकी आयु अठारह वर्ष से कम और तैंतीस वर्ष से अधिक होनी चाहिए।
अब यहाँ पर गलती के लिए माफ़ी चाहेंगे। देखिए, 18 वर्ष से आपकी कम उम्र नहीं होनी चाहिए और 33 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी कि 18 से और 33 वर्ष तक की जिनकी उम्र है वह महिलाएं ऑनलाइन आवेदन कर सकती हैं। साथ ही गांव में निवास, जिस भी गांव में वह निवास कर रही है, फिर जिस भी कस्बे में वह निवास कर रही हैं और उस ज़िले में या फिर उस कस्बे में, उस गांव में आंगनवाड़ी के पद खाली हैं तो वह अपने गांव के लिए ही, अपने कस्बे के लिए, अपने ज़िले के लिए ही आवेदन करें। वह किसी दूसरे ज़िले के लिए फिर दूसरे गांव के लिए आवेदन ना करें, तभी वह सिलेक्ट हो पाएंगे, अन्यथा वह उनका जो आवेदन होगा वह रिजेक्ट भी हो सकता है। देखिए, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता रिक्तियों के लिए न्यूनतम शैक्षिक जो योग्यता रखी गई है वह बारहवीं पास है और जबकि आंगनवाड़ी हेल्पर रिक्तियों के लिए कम से कम उनकी योग्यता दसवीं पास की होना जरूरी है। चयनित आंगनवाड़ी श्रमिकों का वेतन दस हजार रुपये प्रति माह होगा और जो हेल्पर हैं उनका वेतन प्रति माह पाँच हजार रुपये रखा गया है। तो यह जो भर्ती है यह गुजरात में निकाली गई है। अगर आप गुजरात के निवासी हैं तो आप भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दस हज़ार पदों पर anganwadi bharti शुरू हो चुकी है। अगर आपका कोई दूसरा राज्य है तो अपने राज्य का नाम आप हमें ज़रूर बताइएगा ताकि हम आपको बता सकें कि आपके राज्य में anganwadi bharti निकाली गई है या फिर नहीं, या फिर anganwadi bharti कब शुरू होने वाली है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपसे हम निवेदन करते हैं अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।